तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy के एक ऐप के नए अपडेट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, samsung galaxy के अंदर आपको bixby मिलता है। bixby के साथ आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। उसी का एक पार्ट होता है bixby vision, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी बता चुका हूं, बट उसके ऐप के अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट्स के साथ क्या नए चेंजेस किए गए और एक्चुअल में कैसे अपन इस ऐप को यूज करते हैं, सब आपको आगे बताने वाला हूं। आगे बढ़ने आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung के bixby vision के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर सब अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर पे। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको bixby vision पे एक नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल मिल रहा होगा। bixby vision के साथ आप नीचे की तरफ देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे इस वर्जन है इस अपडेट का 3.7.95.2, इसको रोल आउट किया गया है 29 नवंबर को और इसका साइज है 27 MB का। ये धीरे धीरे सबको रोल आउट होता है। अब बात करें कि ये काम क्या करता है। सबसे पहले बात करें इस फीस के फीचर्स की। ये काम करता है bixby can be accessed from camera, gallery, bixby vision, Samsung internet browser, using image search. Image search करने के लिए काम करता है। इसके अंदर आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, वो सब मैं आगे आपको एक बार और बताऊंगा। अब बात करें यहाँ पर नए फीचर्स की जो कि एड ऑन किए गए। तो सबसे पहले यहाँ पर नया फीचर एड ऑन किया गया है, the performance of the text reader in accessibility mode has been improve. मतलब कि जो ये टेक्स्ट रीडर करता है ना, उसकी इंप्रूव कर दिया गया एक्सेसिबिलिटी के अंदर। बहुत अच्छी तरीके से अब ये टेक्स्ट को रीड कर पाएगा और साथ में फिक्स बक्सेस किए गए हैं और ऑप्टिमाइज परफॉर्मेंस की गई है। ओवरऑल इसकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव किया गया है, सिक्योरिटी अपडेट की गई है और टेक्स्ट रीडर के साथ जो भी इसकी कुछ प्रॉब्लम थी उसको भी यहाँ पर इंप्रूव किया गया है। अब कर लेना है इसको ओपन। अपडेट करने के बाद जैसे आप ओपन करेंगे तो ये आपको यहाँ पर ऐसा दिखता है। अभी फिर अपडेट बता रहा है, बट ये ऐसा ही है ये, क्योंकि ऑलरेडी अपन अपडेट तो कर चुके हैं। तो bixby vision के साथ कोई उसका सेपरेट एक ऐप होती होगी जैसा कि bixby के साथ होता है, तो ये भी आपको अपडेट करना रहता है। दोनों तभी कम आपस में कोऑर्डिनेट करके चलते होंगे, तो उसको भी कर देते हैं अपडेट। फाइनली अपडेट होने के बाद आपको कर लेना है ओपन। ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है, सीधा सीधा इंटरफेस। यहाँ पर आपको एक ट्रांसलेटर है, फिर टेक्स्ट है, फिर डिस्कवर है, फिर वाइन है, फिर एक्सेसिबिलिटी है। अब बात करें ये काम कैसे कर रहा है, तो सबसे पहले है ट्रांसलेटर। सबसे पहले बात करें नए फीचर की जो कि एड ऑन किए गए, फिर मैं आपको बताऊंगा। जैसा कि सबसे पहला फीचर था कि टेक्स्ट रीडर की परफॉर्मेंस को यहाँ पर इंप्रूव कर दिया गया है। तो टेक्स्ट रीडर आपको कहाँ मिल रहा है, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग के अंदर। एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे, यहाँ पर जाएंगे टेक्स्ट के अंदर, तो यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर ये मिल रहा है। अब कैसे वर्क करता है वो आपको बताता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ और मैंने यहाँ पर उसको क्लिक कर दिया, ठीक है। आप देखेंगे ये ऑटोमेटिक उसको क्लिक कर लेगा और उसका टेक्स्ट उसने पूरा ऑटोमेटिक पूरा बाहर निकाल लिया। एक एक चीज़ आप देखेंगे आपको रीड करके भी बता रहा हो।
26, 2021. Output 9 points
ये टेक्स्ट रीड का काम करता है। आपको किसी की तरह अगर आपको कुछ पढ़ के समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको क्लिक करके वहाँ बताएंगे और ये आपको पूरा रीड करके बताएगा। तो ये वाला फीचर ऐसा काम करता है, देख सकते
9.0 volt 1.67 ampere or
ये पूरा यहाँ पर रीड करके बता रहा है। अब बात करें इसकी पूरी पूरी परफॉर्मेंस की और पूरी चीज़ों की, तो सबसे पहला जो फीचर है ट्रांसलेटर, मतलब कि अगर कुछ ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो ये ट्रांसलेट करके आपको बता देगा। जैसे कि आप देखेंगे ये ट्रांसलेट करके आपको बता देगा यहाँ पर आपको कौन सी लैंग्वेज में ट्रांसफर करना है। जैसा कि लिख दिया samsung ट्रेवल एडॉप्टर, और भी यहाँ पर आप किसी भी लैंग्वेज में यहाँ पर इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं। और सिलेक्ट ट्रैक करना हो, कॉपी करना हो, सब यहाँ पर आप इसका यूज़ कर पाएंगे। आपको दिख ही रहा होगा ये यहाँ पर ट्रांसलेट करके आपको दिख रहा है। उसके बाद बात करें नेक्स्ट पेज पे है टेक्स्ट। अभी टेक्स्ट का काम क्या है, ये आपको टेक्स्ट कॉपी करने के लिए काम करता है कि आपको अगर इसमें से कोई टेक्स्ट निकालना हो तो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है टेक्स्ट हाईलाइट हो गई, आप इसमें से कोई सी भी कॉपी यहाँ पर निकाल सकते हैं। उसके बाद बात करें सेकंड, ये वाला थर्ड डिस्कवर। ये डिस्कवर बड़ी शानदार चीज़ है। ये क्या काम करेगा, अगर आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं पता कि ये चीज़ क्या है तो वो आपको फाइंड करके बताएगा ये चीज़ क्या है। जैसे कि मान लो मैंने इसको यहाँ पर क्लिक करा, यहाँ पर रखा, तो वो खुद ही सर्च करेगा भैया ये है चीज़ क्या, तो आपको उससे रिलेटेड सारी चीज़ें बता देगा ये क्या चीज़ है। होता है कभी हम कुछ ऐसी चीज़ देखते हैं हमें नहीं पता क्या चीज़ है, तो आप उसको खाली यहाँ पर लेके आए डिस्कवर में, वो सब सर्च करके बता देगा क्या चीज़ है, क्या होता है, सब चीज़ आपको उसके बारे में बता देगा। <clears throat> उसके बाद है वाइन। अब ये वाइन वाला क्या है, ये वाइन ये है कि अगर आपके पास कोई वाइन है या फिर कोई अल्कोहल है जिसको आपको नहीं पता क्या चीज़ है, कौन सी है, आपको पता करना हो उसका, तो आप यहाँ पर उसके खाली लोगों को आप यहाँ पर स्कैन करेंगे, वो पूरी तरीके से उसकी डिटेल आपको बता देगा। तो इसका एग्जाम्पल मैं नहीं देने पाऊंगा। उसके बाद बात करें एसिबिलिटी का, तो एसिबिलिटी के अंदर सबसे पहले मिलता है स्क्रीन डिस्क्राइबर। तो स्क्रीन ड्राई मतलब क्या करेगा कि अगर आपको कोई सीन दिख रहा हो तो वो उसके बारे में आपको क्लिक कर, जैसे आपने कोई, जैसे मान लो मैंने इसको होल्ड करा है और मैंने उसको अगर यहाँ पर क्लिक करा तो वो क्या बोलेगा आप सुनिएगा।
A person holding a white charger.
और आपको यहाँ बोल के ही बता रहा है कि एक पर्सन ने वाइट चार्जर को होल्ड किया हुआ है, तो वो आपको बता रहा है। ऐसे ही अगर आप बात करें ऑब्जेक्टर, ऑब्जेक्टर आइडेंटिफाई, तो कोई भी ऑब्जेक्ट होगा उसको आइडेंटिफाई करके आपको बताएगा।
Dispenser. Dispenser.
उसके बगल में टेक्स्ट रीडर, जो कि आपको बता ही दिया था टेक्स्ट रीडर क्या होता है,
Adaptive fast charging.
ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर कलर डिटेक्शन।
Light gray.
अगर किसी कलर के बारे में आपको जानना हो तो वो कलर आपको यहाँ पर Identify करके बताएगा।
Light gray. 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 Dark gray.
Dark pink.
तो यहाँ पर ये colour Identify colour identify के लिए काम करता है।
Light gray.
उसके बाद बात करें यहाँ पर थ्री डॉट्स में जाएंगे तो कुछ सेटिंग्स या कुछ टिप्स आपकी होंगी, कैसे इसका यूज़ कर सकते हैं, सब पूरा डिटेल आपको मिल जाएगी। यहाँ पर जाएंगे सेटिंग्स पे तो सेटिंग्स के अंदर आपको ऐसे जो भी मोड्स चाहिए आपको सब मिल जाएंगे। मोड्स के अंदर कैप्चर बटन चाहिए तो आप कैप्चर बटन को भी ऐड ऑन कर सकते हैं, तो विदाउट कैप्चर भी आप इसका यूज़ कर पाएंगे। तो ये फीचर बहुत ही काम का है bixby vision. अगर कोई चीज़ आपको जानकारी चाहिए हो तो आप इसके अंदर से जानकारी निकाल सकते हैं। तो इसके अंदर यही नया अपडेट था। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you so much.
दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like जरूर करें, और अगर आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। और हो सके मुझे व्हाट्सएप पे ही फॉलो कर लेना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.